नमस्कार विद्यार्थियों, कैसे हैं आप? आइए हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat पर आपका स्वागत है। विद्यार्थियों, आज की जो हमारी क्लासें वह हैं प्रयास कार्यपुस्तिका हिंदी कक्षा चार एवं पाँच के अंतर्गत आकलन पत्रक आठ। आज की क्लास में हम आकलन पत्रक आठ कॉल करेंगे, जो पेज नंबर सैंतालीस पर है। आइए शुरू करते हैं। आकलन पत्रक आठ, इसमें देखिए, गौरी अपनी सहेली सुनीता से मिलने उसके घर गई थी क्योंकि उसका स्वास्थ्य खराब था। वहाँ उसे उसकी सहेली का बेटा आदित्य मिला। उसने बताया कि कल वे अपने पारिवारिक वैवाहिक कार्यक्रम में गए थे। वहाँ उसकी मम्मी की तबीयत अचानक खराब हो गई थी। ठीक है विद्यार्थियों, ये गद्यांश दे रखा था। अब इसके आधार पर हमें क्या करना है, प्रश्न, पहला प्रश्न देखिए, उपयुक्त पंक्तियों में उपयोग में आए सर्वनाम शब्दों को छांटकर नीचे लिखिए। इन पंक्तियों में जो सर्वनाम शब्द हों उन्हें छांटकर हमें यहाँ नीचे लिखना है। गौरी अपनी सहेली सुनीता से मिलने उसके क्या है, उसके, ये सर्वनाम शब्द हैं तो हम यहाँ लिखेंगे उसके घर गई थी क्योंकि उसका स्वास्थ्य, उसका उसका स्वास्थ्य खराब था। वहाँ वहाँ उसे उसे उसकी उसकी सहेली का बेटा आदित्य मिला। उसने उसने बताया कि कल वे अपने पारिवारिक वैवाहिक कार्यक्रम में गए थे, वहाँ उसकी मम्मी की तबीयत अचानक खराब हो गई थी। ठीक है विद्यार्थियों, ये इसमें सर्वनाम शब्द हैं। सर्वनाम शब्द वे होते हैं जो संज्ञा के स्थान पर काम आने वाले शब्द होते हैं। जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त किए जाते हैं या काम में लिए जाते हैं उन्हें सर्वनाम कहते हैं। चलिए विद्यार्थियों, अगला प्रश्न, ये था पहला प्रश्न। अगला प्रश्न है प्रश्न नंबर दो, निम्नलिखित वाक्यों को उचित सर्वनाम शब्दों का प्रयोग करते हुए पूर्ण करो। इन वाक्यों में इनमें से उचित सर्वनाम शब्द का प्रयोग करना है और इन वाक्यों को पूरा करना है, पूर्ण करना है। दूसरे का पहला, आंसू साथ खेलने जाएगा, किसके, हमारे या तुमको? तो यहाँ आएगा हमारे। हम यहाँ लिखेंगे हमारे, आशु हमारे साथ खेलने जाएगा। दूसरा है, सिद्धि ने कपड़े धो दिए, उसका या मेरे, इसमें आएगा मेरे। सिद्धि ने मेरे कपड़े धो दिए। अगला है तीसरा, कुक्कू भाई के साथ घूमने गई है, अपना या अपने? अपने। यहाँ लिखेंगे अपने। कुक्कू अपने भाई के साथ घूमने गई है। अगला है चौथा, तनु पिताजी के साथ बेटा है, मेरा या मेरे? तो मेरे। यहाँ लिखेंगे मेरे। तनु मेरे पिताजी के साथ बेटा है। ठीक है विद्यार्थियों, यह था दूसरा प्रश्न। चलिए आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों। अगला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर तीन, निम्नलिखित शहरों को उनके उचित नाम के साथ मिलान कीजिए। यहाँ में कुछ शहर दे रखे हैं, इनका उनके उचित नाम के साथ मिलान करना है कि किस शहर का क्या नाम है। देखिए विद्यार्थियों, पहला गुलाबी नगरी, दूसरा है जिलों की नगरी, तीसरा है स्वर्ण नगरी, चौथा है सूर्य नगरी।
तो इनमें से मिलाना है जोधपुर, जैसलमेर, जयपुर और उदयपुर, इनमें से हमें मिलाना है। तो विद्यार्थियों पहला है गुलाबी नगरी। गुलाबी नगरी कौन सी है? जयपुर। गुलाबी नगरी जयपुर। ठीक है विद्यार्थियों, याद रखना गुलाबी नगरी कौन सी है? जयपुर। जिलों की नगरी, जिलों की नगरी है विद्यार्थियों उदयपुर। तो हम इसका मिलान इससे करेंगे, जिलों की नगरी उदयपुर। अगला है तीसरा स्वर्ण नगरी। स्वर्ण नगरी है विद्यार्थियों जैसलमेर। स्वर्ण नगरी जैसलमेर। अगला है सूर्य नगरी। सूर्य नगरी है विद्यार्थियों जोधपुर। सूर्य नगरी जोधपुर। ठीक है विद्यार्थियों, तो हमें याद रखना गुलाबी नगरी किसे कहते हैं? जयपुर को। जिलों की नगरी किसे कहते हैं? उदयपुर को। स्वर्ण नगरी किसे कहते हैं? जैसलमेर को। सूर्य नगरी किसे कहते हैं? जोधपुर को। ठीक है विद्यार्थियों, ये हमें ध्यान में रखना है। चलिए हम आगे बढ़ते हैं विद्यार्थियों। अगला जो प्रश्न है प्रश्न नंबर चार, निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग करते हुए एक एक वाक्य बनाइए। इन शब्दों का प्रयोग करते हुए हमें एक एक वाक्य बनाना है। पहला शब्द है कटोरी, कुर्सी, दरवाजा, सड़क। तो कटोरी से बनाएंगे हम एक वाक्य बनाएंगे, कटोरी में दूध है। कटोरी में दूध है, ये एक वाक्य बन गया। अगला है कुर्सी। कुर्सी से बनाएंगे, राम कुर्सी पर बैठा है। राम कुर्सी पर बैठा है। अगला है तीसरा दरवाजा। तो इसका बनाएंगे दरवाजा बंद है। दरवाजा बंद है। अगला है सड़क। तो इसका वाक्य बनाएंगे, सड़क पर बस चलती है। सड़क पर बस चलती है। ठीक है विद्यार्थियों, चलिए हम आगे बढ़ते हैं, हल करते हैं इसके अगले प्रश्न को।
विद्यार्थियों, अगला जो प्रश्न है, प्रश्न नंबर पाँच, विद्यालय जाने से पहले आप क्या-क्या तैयारियां करते हैं, पांच वाक्यों में लिखिए। विद्यार्थियों, हम विद्यालय जाने से पहले क्या-क्या तैयारियां करते हैं, तो हम पांच वाक्य इसमें लिखेंगे। तो हम देखिए सुबह क्या करते हैं, हम सुबह जल्दी उठते हैं। हम सुबह, सॉरी इसको थोड़ा सही कर दीजिए, जल्दी उठते हैं। हम सुबह जल्दी उठते हैं और क्या करते हैं, हम शौच से निवृत्त होते हैं। हम शौचादि से निवृत्त होते हैं और हम क्या करते हैं, हम मंजन करते हैं। हम सुबह मंजन करते हैं और हम क्या करते हैं, हम स्नान करते हैं। हम स्नान करते हैं और हम क्या करते हैं, हम विद्यालय गणवेश पहनकर तैयार होते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, हम विद्यालय गणवेश पहनकर तैयार होते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, ये हम विद्यालय जाने से पहले ये तैयारियां करते हैं। और भी हम दूसरे वाक्य भी लिख सकते हैं। हम बहुत से जो कार्य करते हैं सुबह विद्यालय जाने से पूर्व, तो वे हम इसमें लिख सकते हैं। ठीक है विद्यार्थियों, इस प्रकार से हमने आज की क्लास में आकलन पत्रक आठ को हल किया। आप भी इस आकलन पत्रक को समझते हुए हल जरूर कीजिए। विद्यार्थियों, आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। चैनल पर नए हो और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को दबा करके हमारे इस YouTube channel online classes by S L Jat को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन और नोटिफिकेशन के लिए दबाइए ताकि आप तक हमारे लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले पहुंच पाए।
आप अधिक से अधिक विद्यार्थियों, मित्रों तक हमारे वीडियो शेयर जरूर कीजिए। विद्यार्थियों, आप नीचे दिए गए कमेंट्स बॉक्स में कमेंट करके बताइए कि आपको ये हमारे वीडियो कैसे लगे। विद्यार्थियों, मिलते हैं अगले वीडियो में नए कंटेंट के साथ में। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन शुभ रहे। Thank you.